नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको मुंह की लार से जुड़े कुछ स्वास्थ्य लाभ के बारे में बताएंगे। मुंह में बनने वाली लार हमारी सेहत के लिए कितनी फ़ायदेमंद है, इस बारे में हम कभी ध्यान ही नहीं देते। लेकिन अगर शरीर में इसकी कमी हो जाए तो मुंह का स्वाद बरकरार रखने से लेकर कई बीमारियों और संक्रमणों का खतरा हो सकता है। मुंह की लार में टॉयलिन नामक एंजाइम होता है जो हमारी पाचन क्रिया को बढ़ाता है और जो लोग गुटखा खाते हैं या फिर थूकते रहते हैं उनमें धीरे-धीरे ये लार बनना बंद हो जाती है और मुंह के कैंसर होने की संभावना भी बढ़ जाती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको विस्तार से बताते हैं मुंह की लार से जुड़े कुछ स्वास्थ्य लाभ के बारे में। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। लार यदि उचित मात्रा में बनती है और वह आपके मुंह में किसी भी प्रकार का संक्रमण नहीं होने देती है। यह मुंह की बदबू से भी बचाती है और हानिकारक बैक्टीरिया से भी निजात दिलाती है। सुबह की लार या बासी थूक को आप जिस जगह घाव है उस स्थान पर लगाइए, इससे बहुत जल्दी आपको आराम मिलेगा। डायबिटीज़ पेशेंट्स के घाव जल्दी नहीं भरते हैं या फिर पक जाते हैं, तो आप इस उपाय को एक बार ज़रूर आजमा कर देखिए, इसके परिणाम आपको नज़र आने लग जाएंगे। यदि आपको कहीं पर कट गया हो या फिर कहीं पर जल गया हो तो तुरंत उस जगह पर लार लगाइए, इससे घाव देखते ही देखते बहुत जल्दी ठीक होने लगेंगे और आपको किसी दवाई की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। यदि किसी के आंखों के नीचे काले घेरे हो गए हैं तो सुबह उठकर मुंह की लार से वहां पे धीरे-धीरे मालिश करिए। इसको करने से आपके काले घेरे जल्द ही ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, आप चश्मा उतारने के लिए भी बासी लार का उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना होगा, बस आप सुबह उठते हैं तो मंजन करने से पहले जो बासी थूक हमारे मुंह में रहती है उसको काजल की तरह या फिर गुलाब जल की तरह अपनी आंखों की पलकों पर लगाइए या फिर आईलिड्स पर लगाइए। ऐसा आप रात में सोते समय भी कर सकते हैं या फिर सुबह उठकर भी आप यह कर सकते हैं। इससे आपको बहुत अच्छा परिणाम मिलेगा और धीरे-धीरे आप देखेंगे कि आपके चश्मे का नंबर कम होता जा रहा है और कुछ ही समय बाद वह उतर भी जाएगा।
तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।